ओम श्री कृष्णाय नमः। ओम श्री ललिता महात्रिपुर सुंदरी नमः। खाने के समय पहले ये हमें श्लोक बोलना है। अन्न ब्रह्मा रसम विष्णु भोक्ता देवो जनार्दनम। एवं ध्यात्वां तथा ज्ञात्वां अन्न दोषो न लिप्यते। ओम अन्नपूर्णा अन्नपूर्णा देव मातानी जय जय जय। जय माता जी एवरीवन। आज मैं आपको तीन बातें दिखाने ब, ब, बताने जा रही हूँ कि भोजन हमेशा नीचे बैठकर पलाठी तो पलाठी करके खाना है। और दूसरा सो पहले भोजन नीचे बैठकर पलाठी मार के खाना है। दूसरा, हमारी पांच उंगलियों से खाना खाना है। लाइक जल, वायु, अग्नि पृथ्वी और सूर्य, ये पांच तत्वों से हमें ये से ऐसे खाना हाथों से खाना है। तीसरा, कम से कम बीस बार या दस बार आप चबा कर खाओ, चू चू करके खाओ और ऐसे नीचे बैठकर या ऐसे बैठकर आप खा सकते हो खाना। ये मेरा प्रभु का थाल है, तो मैंने इसमें ये कांसे का है आइटम। तो ये कांसा का बहुत अच्छा होता है, कांसे कांसा धातु, तो पंच धातु से बनता है ये। तो ये सब भगवान का थाल है। तो ये सब कुछ भगवान को ऑफर करके बहुत हैप्पी थॉट्स लाकर खाना खाइए। ऐसे कोई स्ट्रेस वाला खाना, स्ट्रेस का कोई भी थॉट्स खाने के समय नहीं करना है। और बीस टाइम बीस बार चबाना है। और आपको जो बोर होते हो तो सॉफ्ट म्यूज़िक या कोई अच्छा वाला music, no fast, soft music लगाकर आप खाना खा सकते हो। तो ये आज मैंने मूंग की दाल, कोबीज बटेटा का आलू का सब्जी और राइस और रोटी बनाई है। आज घी भी मैं घर में बनाती हूँ और मुझे थोड़ी घी ज़्यादा पसंद है रोटी में। तो ऐसे खाना खाए से आपको कभी गुस्सा नहीं आएगा, आपका डाइजेस्ट वेरी क्विकली होगा और आपको बहुत बहुत मज़ा आएगा। पेट का कोई भी, स्टमक का कोई भी डिजीज़ नहीं होगा। Thank you very much and subscribe my YouTube channel. And खाना जब भी खाओ प्रभु को याद करो और अच्छे विचार करके खाना है। और ये हमारा भोजन हमारा देव है, हमारे देव है। तो ये सब पेट में जाएगा तो ऐसे चबा चबा कर खाना है। Thank you very much, thank you. बाद तरतज तुरंत पानी नहीं पीना है, बीस या तीस मिनट के बाद हमें गरम गरम थोड़ा गुनगुना पानी पीना है। तो ये सब मैं यूज़ करती हूँ, कांसा, पीतल, तांबा, ये सब, कॉपर, ये सब। तो खा पानी कब पीना है? आफ्टर मील थर्टी मिनट्स, और थोड़ा गुनगुना पीना है। Thank you.